अगर आप बिजली के बढ़ते रेट्स पर यूं ही चुप साधे बैठे रहे तो लिख लीजिए, एक दिन बिजली का बिल आपकी आमदनी के बराबर आ जाएगा। कि नेपरा दिसंबर तक मजीद तेरह रुपए फी यूनिट इजाफे की कोशिश में है, यानी तिहत्तर रुपए फी यूनिट। उसके बाद ऐसे घराने जिनके घर सिर्फ एक पंखा, चार बल्ब और पानी की मोटर है, वो 200 यूनिट्स खर्च करने पर माहाना सोलह हजार हजार बिल की मद में देंगे। अब खुद सोचिए, जिसके घर में सिर्फ एक पंखा और चार बल्ब हों, उसकी माहाना आमदन कितनी होगी? बिजली का बिल अदा करने के बाद वो बाकी अखराजात कैसे पूरे करेगा? और उस हिसाब से वो मिडिल क्लासिये जिनके घर फ्रिज, मोटर, इस्त्री और वॉशिंग मशीन भी है, वो माहाना बिजली का बिल अदा कर सकेंगे? जिनके अब भी बिल बीस हजार तक आ रहे हैं, वो इतने ही यूनिट्स की खपत पर अगले साल माहाना पंथा वो उसका बहाब कमटी थल कर पैशोम बना उसकी तारे की बस्सी वाले खरानी तु महानी हर पिल के लिए फने सो परतिया नाता पिफिन की मैं निक पेन ने फॉलो काबिल ली काबिल फड़कर फूट फाट कर रोते देखा है। उनकी आंखों की बेबसी दिल चीर देती है। खुदा के लिए उस डकैती पर आवाज तो उठाइए। अब नहीं बोलोगे तो कब बोलोगे? कोई कमेटी, कोई एहतजाज, कोई आवाज, खुदारा कुछ तो कहिए। हाल ही में जिस तरह azadkashmir में यूनिट महंगा होने पर लोगों ने बिल जमा करवाने से इनकार किया, मसाजिद में ऐलान हुए कि बिल न जमा कराए जाएं, हजारों लोग सड़कों पर आ गए तो और बिल जला दिए, जिससे सरकार ने घुटने टेक दिए। फिर आप क्यों गूंगे, बहरे और अंधे बन के बैठे हैं? हर कसम की सियासी वाबस्तगी से बलातर होकर मसाजिद में इकट्ठे होकर लायहा अमल तैयार करें, कमेटी बनाएं, हर महल्ले, हर टाउन, हर शहर के लोग बिल जमा करवाने की बजाय वापडा सब डिवीजन, नेपरा ऑफिस और के इलेक्ट्रिक के सामने एहतजाज करें, मुहिम चलाएं, बिल जमा कराने से इनकार कर दें और बिल जलाएं। फिर शायद ये माहाना बढ़ता हुआ उजाफा रख जाए। शायद गरीब लोग बलियों की डकैती से पैसे बचाकर अपने बच्चों के मुंह में नवाला डाल सकें। अमली तौर पर कुछ नहीं कर सकते तो सोशल मीडिया पर आवाज उठाइए, नहीं तो वो वक्त करीब है जब आप खाने और पहनने की बजाय सिर्फ बिजली का बिल अदा करेंगे। उठो, बोलो, लड़ो और इस जुल्म और जब्र के खिलाफ अपने और अपनी नस्लों के लिए जदोजहद करो। अवाम यह सबसे बड़ी ताकत होती है। अवाम के टैक्सों से ये हुक्मरान और आपके लीडर अयाशी करते हैं और आप पसमानदा और लिछड़ी हुई जिंदगी गुजारते हैं। क्यों?
कश्मीरियों को बिजली, कश्मीरियों को बिजली, कश्मीरियों को बिजली, कश्मीरियों को आटा, कश्मीरियों को आटा। मोदी लगनी हुकूमत, मोदी लगनी हुकूमत, मोदी लगनी हुकूमत। पेपर क्या, पेपर क्या, आटा वाले, आटा वाले, आटा वाले, नहीं मानते, नहीं जानते, हमारा राज तुम्हारा, हमारा राज तुम्हारा।